Hello friends, welcome back to my channel. ये इस ड्रामे की Hindi एक्सप्लेनेशन का Part-3 है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जिंसी को जब होश आता है वो सोंग के पास होती है और अपने बेबी के बारे में पूछती है, क्या वो ठीक है? सोंग बोलता है हाँ, पर अगर मैं सही टाइम पर ना आता तो वो बच नहीं पाता। जिंसी बोलते तुमने दोबारा मुझे और मेरी बेबी को बचाया है। सोंग बोलता है मुझे लगता है इन सब के पीछे शू भी है, वरना जैन ऐसा कैसे कर सकती है? क्या तुम अभी भी उसके साथ जाना चाहती हो? तुम्हें अपने बच्चे के बारे में भी सोचना चाहिए। जिंसी बोलती है नहीं, अब बहुत हो चुका है, अब तक मैं शू को माफ करती आई हूँ, पर अब नहीं, अब मेरे लिए मेरा बेबी ही सब कुछ है। यहाँ पर जेन को भी होश आ जाता है, वो देखता है यहाँ जिंसी नहीं है तो उसे गुस्सा आने लग जाता है। तभी यहाँ शू आता है, जिंसी कहाँ है? जैन बोलती है मैं उसे मेडिसिन देने आई थी, पर देखो ना वो मुझे हट कर कर चली गई, देखो मुझे कितनी लगी है। शू को तो जेन से कोई मतलब नहीं था, उसे तो जिंसी को वापस लाना था, इसीलिए वो जेन की बात भी नहीं सुनता और वहाँ से चला जाता है। उसने अपने बहुत सारे बंदों को लगाया हुआ था जिंसी को ढूंढने के लिए, पर जिंसी मिल नहीं पाती। ऐसे ही 5 साल बीत जाते हैं। एक क्यूट सी शिन नाम की बच्ची जा रही होती है, वो जिंसी की ही बच्ची होती है। इन दोनों को जाते हुए शू भी देख लेता है। जिंसी से कुछ गिर जाता है तो वो उठा लेती है। सोंग जैसे ही आता है शिन उसे हक कर लेती है, डैड आप आ गए। सोंग शिन को अपनी बेटी जैसा ही मानता था। शिन को सोंग के साथ बातें करने में मजा आ रहा होता है। सोंग बोलता है तुम्हें नहीं लगता तुम्हें यहाँ से दूर जाना चाहिए, कहीं फिर से शू ने तुम्हें परेशान किया तो? जिंसी बोलती है मैं जल्दी यहाँ से चली जाऊंगी। यहाँ शू जिंसी के बारे में सोच रहा होता है, उसे लगता है उसने जिंसी को देखा है। तभी जैन आकर उसे पीछे से हक कर लेती है। जैन बोलती है इतने साल बीत गए हैं, जिंसी अभी तक वापस नहीं आई, तुम्हें मुझसे शादी कर लेनी चाहिए। पर शू मना कर देता है, अब मैं जिंसी से प्यार करता हूँ और उसका इंतजार करता रहूंगा। जैन बोलती है भूल गए, वो तुम्हें छोड़कर चली गई है, अब वापस नहीं आने वाली। शिव बोलता है मैं तब भी उसका इंतजार करूंगा। शिन रो रही होती है। जिंसी बोलती है अब तुम क्यों रो रही हो? शिन बोलती है मेरी फ्रेंड बोल रही थी मेरे कोई डैड नहीं है, ये सब उस आदमी की वजह से हुआ है। एक्चुअली मैं शिन अपने डैड से बहुत नफरत करती है क्योंकि उसकी मोम ने उसे बताया था उसके डैड उसे नहीं चाहते थे, इसीलिए मोम डैड अलग हो गए और इसीलिए शिन सोंग को अपना डैड बुलाती है। शिन रोने लग जाती है, मुझे अपने रियल डैड को ढूंढना होगा जो हमारी केयर करे और बहुत ज्यादा हैंडसम भी हो। पर मोम आप टेंशन ना ले, मैं अपने डैड को ढूंढ लूंगी। जिंसी बोलती है ओके, पर वापस घर भी आ जाना। शिन सोते हुए सभी लड़कों को देख रही होती है पर उसे कोई भी ढंग का नहीं लगता जिसे वो अपना डैड बना सके। तभी यहाँ शू आ जाता है। शिन बोलती है आपके पास जो है वो मेरा है, कल मैंने खो दिया था। शू को याद आता है उस दिन जिंसी जैसी दिखने वाली लड़की इस बच्ची के साथ थी।
शिन बोलती है, आप तो कितने ज्यादा सुंदर हो, क्या आप मेरे डैड बनोगे? शू बोलता है, तुम्हारी मोम नहीं दिख रही है, तुम अकेले क्यों घूम रही हो? तभी शिन को भूख लगने लग जाती है। शू बोलता है, मेरे घर पर चलो ना। शू शिन को अपने घर पर ले आता है। तभी यहाँ जैन आती है, ये बच्ची कौन है? शू बोलता है, इसे भूख लगी थी इसलिए मैं घर ले आया। तभी शिन बोलती है, ये कौन है, क्या आपकी वाइफ है? शू बोलता है, नहीं। शिन बोलती है, अच्छा हुआ, ये कितनी ज्यादा ओल्ड दिखती है, प्रीटी तो है पर मेरी मोम जितनी सुंदर नहीं है। खाना खाने के बाद आप मेरे घर पर चलना, मैं आपको मेरी मोम से मिलाऊंगी। शू ओके बोल देता है। ये दोनों खाना खा रहे होते हैं। तभी शिन बोलती है, मुझे सी फूड मत दीजिए, मुझे उससे एलर्जी है। तभी यहाँ डैड आते हैं और शिन को देखकर बोलते हैं, तुम जब छोटे थे तुम भी सी फूड नहीं खा सकते थे, इस बच्ची को देखकर लग रहा है ये तुम्हारा ही फीमेल वर्जन है। शिन खाना खाने के बाद बोलती है, चलो अब घर चलते हैं। शिन अपने घर पर आकर बोलती है, रुको मोम को बुलाती हूँ और आपसे मिलवाऊंगी। पर शिन देखती है उसकी मोम तो घर पर ही नहीं है, तो बोलती है, लगता है मोम बाहर गई है, मैं उन्हें आपसे मिलवाना चाहती थी। इवन वो शू को किस भी करती है। शू बोलता है, तुम सैड ना हो, मैं वापस आऊंगा तुम्हारी मोम से मिलने के लिए। शिन बोलती है, ओके अंकल। बाहर शू को जिंसी दिख जाती है। जिंसी या सोंग से बातें कर रही होती है उसकी मोम के बारे में, क्योंकि जिंसी की मोम की हेल्थ ठीक नहीं थी। जिंसी बोलती है, जैसे ही वो ठीक होती है मैं यहाँ से चली जाऊंगी। सोंग बोलता है, ठीक है पर ध्यान रखना कहीं शू तुम्हें देख ना ले। जैसे ही सोंग यहाँ से जाता है, शू उसे बोलता है, इसके प्यार के चक्कर में ही तुम मुझे छोड़कर भाग गई थी ना, और उसे किस करने वाला था, पर जिंसी मुंह फेर लेती है और एक थप्पड़ भी लगा देती है। शू बोलता है, अभी भी हमारा डिवोर्स नहीं हुआ है, तुम अपने लवर के पास नहीं जा सकती हो। जिंसी बोलती है, मैं जो भी करूं तुम्हें क्या, वो जाने लगती है। शू बोलता है, अपनी पूरी फैमिली के बारे में सोचो ना। जिंसी बोलती है, उसे कुछ मत करना। शू बोलता है, तो चलो मेरे साथ। उसे जाना पड़ता है। सोंग घर पर था, इसीलिए जिंसी को पता था उसको शिन की फिक्र करने की जरूरत नहीं है। शू जिंसी के साथ आता है। सैन बोलती है, तुम इतने सालों तक कहाँ थी? शू जिंसी को रूम में लाता है और बोलता है, तुम अब से यहीं पर रहोगी। जिंसी बोलती है, अब मैं तुम्हारे साथ नहीं रहने वाली, भूल गए हमारा रिलेशन कैसा था, तुम मुझे कितना ज्यादा टॉर्चर करते थे और तुमने ही जैन को अबॉर्शन पिल देने को कहा था। शू बोलता है, मैंने ऐसा कुछ भी नहीं कहा था। जिंसी बोलती है, पर तुम तो जेन के साथ रहना चाहते हो ना, तो फिर मुझे छोड़ क्यों नहीं देते हो? शू बोलता है, ऐसी बातें मत करो क्योंकि मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ना चाहता। और शू के साथ इंटीमेट हो जाता है। जिंसी सोचती है, तुम आज भी नहीं बदले। जिंसी खाना खा रही होती है, तभी यहाँ जेन आ जाती है। मैंने तो तुम्हारे बेबी को मार ही दिया था ना। जिंसी जेन को हिट करती है, वो भी जिंसी को मारने वाली थी। तभी यहाँ शू आ जाता है, वो एक्टिंग करने लग जाती है, देखो ना जिंसी आज भी बदली नहीं है। शू बोलता है, तुमने मेरी वाइफ को अबॉर्शन पिल दी थी क्या? जैन बोलती है, नहीं तो। जिंसी बोलती है, कुछ भी नहीं बदला इतने सालों में, आज भी तुम्हें जेन की बात ही सच लग रही होगी। और वो वहाँ से चली जाती है।
बाहर शू को शिन मिल जाती है और बोलती है, मैं यहाँ आ सकती हूँ ना? तभी शिन अपनी मोम का हैंकी देख लेती है और समझ जाती है मोम यहाँ पर है। शिन अपनी मोम के पास आती है। तभी जिंसी बोलती है, तुम यहाँ किसी को भी मत बताना कि मैं ही तुम्हारी मोम हूँ। शिन सोचती है, मोम ने कहा था डैड मुझे नहीं चाहते, अगर मोम यहाँ पर है तो कहीं शू अंकल ही मेरे डैड तो नहीं है। तभी यहाँ शू आ जाता है। शिन बोलती है, क्या आप इस ओल्ड लेडी से शादी करने वाले हो? देखो ना इसे कुछ काम नहीं है, जब देखो बस आपके पीछे रहती है। जैन को तो बुरा लगता है, शू इसे कुछ कहो ना। शू बोलता है, ये बच्ची है अभी। शिन अंदर होती है, तभी यहाँ जैन आती है। शिन उसे लड़ाई करने लग जाती है क्योंकि उसे पता था उसकी मोम को ये परेशान किया करती थी। शिन बोलती है, क्या अंकल को पता है आप चल भी सकती हो? जैन उसे थप्पड़ लगाने वाली थी, तभी शू वहाँ जाता है, ये क्या कर रही हो? जैन बोलती है, देखो ना ये मेरे पैर पर मारने वाली थी, इसीलिए मैंने ऐसा किया। शिन बोलती है, मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया। शिन सोचती है, इसका तो कुछ करना होगा, ऐसे ही झूठी एक्टिंग कर कर ये मेरी मोम को भी परेशान करती होगी। जैन बाहर होती है, तभी उसके पीछे एक छोटा सा पपी पड़ जाता है। जैन तो भागने लग जाती है, ये सब शू भी देख लेता है, तुम तो ठीक हो गई हो। जैन अपना झूठ छुपाने के लिए बोलती है, डॉक्टर ने कहा था मैं जल्द ही ठीक होने वाली हूँ। शिन बोलती है, अरे आंटी आप तो कह रही थी मैंने आपके पैर पर मारा है, आप तो झूठ बोल रही हो, वो भी बच्चों जैसे। शू को याद आता है उसने पहले भी ऐसे ही झूठ बोले होंगे। जैन को शिन पर गुस्सा आ रहा था, इस बच्ची को तो मैं नहीं छोड़ने वाली। शिन अपनी मोम से मिलने आती है, ये सब जैन भी देख रही थी, वो समझ जाती है शिन शू की बेटी है। शिन अपने दादाजी के साथ खाना खा रही होती है, वो उन्हें ग्रैंडपा भी बोल देती है। शू बोलता है, तुम तो कह रही थी मैं तुम्हारा डैड बनने के लायक हूँ। जैन आके बोलती है, ऐसे मत कहो क्योंकि ये सोंग की बेटी है और इसकी मोम जिंसी है। शिन बोलती है, अबे ओए आंटी, मेरे रियल डैड सोंग अंकल नहीं है। जैन बोलती है, जिंसी अब तक सोंग के साथ थी, बाकी तो तुम समझदार हो, तुम समझ ही गए होंगे ये किसकी बेटी है। शू जिंसी से पूछता है, तुमने मुझे बताया क्यों नहीं जिंसी तुम्हारी बेटी है और उसका डैड कौन है? जिंसी बोलती है, तुम्हें क्या मतलब है, कोई भी हो उसका डैड। शू बोलता है, वो सोंग ही है ना जो शिन का डैड है। तभी शिन आकर बोलती है, छोड़ो मेरी मोम को। शू जिंसी को धक्का देता है और चला जाता है। शिन रोने लग जाती है, डैड को मैन नहीं चाहिए। तभी जिंसी देखती है शिन को फीवर हो रहा है। जिंसी शू के पास जाने वाली थी पर वहाँ जैन आकर बोलती है, उफ तुम्हारी बेटी को क्या हो गया, वैसे शू तुम दोनों से नहीं मिलना चाहता, पर एक्चुअली में तो शू को कुछ पता ही नहीं था। मॉर्निंग में शिन जैन को बुरा भला कह रही होती है। तभी शू आकर शिन से पूछता है, अगर सोंग तुम्हारा डैड नहीं है तो कौन है? शिन बोलती है, वो मर चुके हैं। जिंसी अपनी बेटी को बोलती है, मैंने तुम्हें मना किया था ना स्ट्रेंजर से बात नहीं करते।
शू बोलता है क्या मैं स्ट्रेंजर हूँ? जिंसी बोलती है और नहीं तो क्या, और अपनी बेटी को लेकर चली जाती है। ये भी जैन देख रही होती है और सोचती है अब तो कुछ करना ही होगा। वो शिन को किडनैप करवा लेती है। यहाँ जिंसी अपनी बेटी को ढूंढने लग जाती है और शू के डैड को बोलती है प्लीज मेरी बेटी शिन को ढूंढने में हेल्प कीजिए। डैड बाहर आते हैं जहाँ उन्हें शिन मिलती है। वो उसे पूछते हैं तुम्हें किसने किडनैप किया था? शिन बोलती है पता नहीं, पर मैंने उसके खाने में पेट गड़बड़ करने वाली दवाई मिला दी थी और फिर मैं बाहर आ गई। अब तो डैड को भी पता चल चुका था शिन उनकी ही पोती है। शिन बोलती है आपको पता है ये सब जैन सुन रही होती है। डैड स्टेयर से नीचे जा रहे थे तभी लाइट चली जाती है। जैन डैड को धक्का दे देती है। यहाँ जिंसी के रूम में एक नोट आता है। वो डैड के पास आती है, आप ठीक तो हो ना? तभी यहाँ जैन आकर बोलती है तुमने ऐसा किया होगा। जिंसी बोलती है नहीं तो। वो अपनी बेटी के साथ रूम में होती है। तभी यहाँ जैन आकर बोलती है तुमने ही ऐसा किया है, डैड तुम्हें कितना ज्यादा मानते थे। जिंसी उसे थप्पड़ मारकर बोलती है वो मैं नहीं तुम थी, देखो मेरे रूम में नोट आया था जिसके बाद मैं डैड के पास गई थी। जैन बोलती है ये मेरी हैंडराइटिंग नहीं है। शू बोलता है तुम थी ना वो। जिंसी बोलती है पाँच साल पहले भी तुम बेवकूफ थे और अभी भी ऐसे ही हो। तभी यहाँ सोंग आता है डैड का इलाज करने। शिन उसे डैड डैड बोलती है। शू बोलता है ये बच्ची सोंग की है ना, मुझे भी एक बेबी चाहिए। वो उसके साथ नाइट स्पेंड करता है। सैन डॉक्टर को बोल रही होती है शिन को पॉइजन देने के लिए। शिन मिल्क पीती है और बेहोश हो जाती है। यहाँ जेन भी आ जाती है। जिंसी बोलती है तुमने क्या डाला है? शू बोलता है इसने कुछ नहीं किया है। जिंसी भी बेहोश हो जाती है। जैसे ही जिंसी को होश आता है वो बोलती है एक दिन तुम्हें रिग्रेट होगा क्योंकि शिन तुम्हारी ही बेटी है। सू सोचता है पर इसने तो अबॉर्शन पिल ली थी ना। तभी उसे अपने डैड का पता चलता है। वो उनके पास आता है। डैड भी गुस्सा करते हैं, मैंने सुना है जैन ने पॉइजन दिया है शिन को। शू बोलता है पर कोई एविडेंस नहीं है। डैड बोलते हाँ तुम मेरी बात क्यों ही मानोगे, वैसे शिन तुम्हारी ही बेटी है। यहाँ जिंसी तो अपनी बच्ची को लेकर जाने वाली थी, पर शू बोलता है मुझे सब पता चल गया है, प्लीज तुम रुक जाओ। जिंसी बोलती है तो क्या ही फर्क पड़ गया, तुमने तो मुझे अबॉर्शन पिल दी थी ना, क्या तुमने जैन को कुछ कहा इस बारे में? शू बोलता है एक मौका दे दो ना। जैन को पता चलता है शू और जिंसी दोबारा शादी करने वाले हैं, इसलिए वो जिंसी को मारने के लिए आ जाती है। पर यहाँ तो शू था और बोलता है ये क्या है? जैन बोलती है मैं जेलस हो गई थी, वरना मैं जिंसी को कुछ नहीं करने वाली थी, इसने तुम्हारे डैड को मारा है ना। तभी डैड सामने आते हैं, वो तुम थी जिसने मुझे धक्का दिया था। यहाँ वो डॉक्टर भी आ जाता है और सब बता देता है। इवन उसने शिन का भी इलाज करवा दिया था। जिंसी का भाई भी मिल गया था, वो उस दिन बच गया था। शू तो जैन को थप्पड़ मारता है। जैन बोलती है पर मैंने तुम्हें बचाया था। जिंसी बोलती है वो मैं थी, तुम नहीं, कितना झूठ बोलोगी। जिंसी शू को छोड़कर जाने वाली थी।
शू उसे रोकने का ट्राई करता है, पर जिंसी बोलती है, तुमने मुझ पर यकीन नहीं किया, अब मैं तुम्हारे साथ नहीं रह सकती हूँ। सो जिंसी की डायरी पढ़ रहा होता है और उसे ढूंढते हुए चला जाता है। यहाँ जिंसी अपनी बेटी के साथ जा रही थी, डैड के बिना ही हमें रहना होगा। तभी शिन बोलती है, देखो डैड आ गए। यहाँ जैन भी थी जो जिंसी को मारने वाली थी, पर उसे शू बचा लेता है। जिंसी शू के पास आती है और उसकी केयर कर रही होती है। शू बोलता है, मुझे माफ कर दो। जिंसी बोलती है, अभी नहीं। तभी वो उसे चाकू दिखाता है। जिंसी तो डर गई थी, पर शू बोलता है, तुम मुझे मार भी सकती हो। बाहर से डैड और शिन बोलते हैं, क्या हम अंदर आए? शू बोलता है, नहीं, तुम अपना भाई बहन नहीं चाहती हो क्या? शिन तो और भी ज्यादा हैप्पी हो जाती है। शू और शिन बाहर थे, तभी शिन देखती है कोई उसकी मोम को फ्लावर्स दे रहा है और बोलती है, देखो डैड, मोम कितनी प्रीति है, इसीलिए आपको ध्यान रखना होगा। तभी यहाँ शू आकर अपनी वाइफ को रिंग देता है। जिंसी उसे बताती है, मैं फिर से प्रेग्नेंट हूँ। वो तो खुश होकर उसे अपनी बाहों में उठा लेता है। शिन बोलती है, डैड मैं भी यहीं पर हूँ। यहीं पर इस कहानी का दी एंड हो जाता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, न्यू अपडेट्स के लिए बेल आइकन का बटन प्रेस करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए सारांगे बाय बाय।